जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Exam Made Easy और इस वीडियो में आपको UPSC civil services mains examination में क्या गलती नहीं करनी है और आप लोगों की एक क्यूरियोसिटी होती होगी अंदर से कि यार UPSC में जो ओरिजिनल कॉपी आती है वो आखिरकार आती कैसे हैं, ठीक है। तो मैं आप, आज आपको ओरिजिनल जो कॉपी है वो दिखाऊंगा, ठीक है। जैसे ये जनरल स्टडीज़ पेपर वन यानी कि जनरल स्टडीज़ में इस प्रकार की कॉपी होती है। जैसे आप जो ऑप्शनल सब्जेक्ट लेते हो उसमें इस प्रकार की कॉपीज़ होती हैं और एसे में आपकी इस प्रकार की कॉपी होती है और जो कंपलसरी जो पेपर होते हैं उसमें इस प्रकार की कॉपीज़ जो है होती हैं। तो इनके बारे में बताऊंगा। ये कॉपीज़ आपको मैं डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक भी दे दूंगा, वहां से जाके आप इन्हें DOWNLOAD कर लीजिएगा, ठीक है। लेकिन सबसे बड़ी बात जो है वो है आपकी मेंस एग्जामिनेशन में निगेटिव मार्किंग भी हो जाती है। पिछले साल से निगेटिव मार्किंग होने लगी है और वो कारण क्या है आखिरकार, ऐसा होता है कि जैसे दो चार छः नंबर आठ नंबर काट लिए जाते हैं लोगों के, ठीक है, मेंस एग्जामिनेशन में यदि कुछ चीज़ें फॉलो नहीं करेंगे तो। ये तो कॉपी है, चलिए मैं थोड़ा सा कॉपी दिखा देता हूँ फिर उसके बारे में बात करेंगे। जैसे अभी कुछ एक दो दिन में आपके नंबर आ जाएंगे, जो भी टॉपर्स हैं उनके, तो उनके नंबर हम देखेंगे तो उसमें पाया जाएगा कि दो चार छः आठ दस नंबर जो है मेंस एग्जामिनेशन में कम हो गए, उसमें दिया भी होगा। वो कम कहाँ होंगे उसके बारे में बात करूंगा। जैसे जनरल स्टडीज़ की ये कॉपी होती है, इसे हम QCAB बोलते हैं, ठीक है, UPSC की लैंग्वेज में QCAB question cum answer booklet, ठीक है। और पहले क्या होता था दो हज़ार चौदह से पहले कि आपका प्रश्न पत्र अलग होता था, क्वेश्चन पेपर अलग होता था, कॉपी सिंपल वे में होती थी, ठीक है। इस प्रकार से कुछ लिखा नहीं रहता था जनरल स्टडीज़ फर्स्ट पेपर या कुछ ऐसी चीज़ें। अब क्या हो गया कि कॉपी के अंदर ही आपको प्रश्न, देखिए कॉपी की डिजाइन होती है, यहाँ पर आपको किस अपना नाम नहीं लिखना होता है किसी भी हालत में, परीक्षा का नाम, परीक्षा का माध्यम लिख, लिख देते हैं यहाँ पर, जो भी हो, हिंदी इंग्लिश पहले से ही, जिससे समझ में आ जाए। अनुक्रमांक यहाँ लिख जाता है और परीक्षा का नाम यहाँ पर लिख जाता है। ये आपका आ, प्रश्न सहपत्र पुस्तिका जो QCAB बोला जाता है उसका ये नंबर होता है, ठीक है। इसे आप क्या कर सकते हैं, जो आपका क्वेश्चन पेपर जो आएगा, देखिए इसके अंदर तो क्वेश्चंस रहते ही हैं, साथ ही साथ प्रश्न पत्र भी आपको अलग से मिलता है, ठीक है। उसमें आप इसको नोट जरूर कर लिया करें, है ना, जैसे बाई चांस भविष्य में कोई प्रॉब्लम हो जाए तो ये चीज़ आपके काम आएगी। यहाँ पर कुछ अनुदेश होते हैं जो कि परीक्षकों से और आपसे रिलेटेड हैं, ठीक है, वो दिए रहते हैं, आपके मार्क्स जो हैं यहाँ पर जोड़ दिए जाते हैं। ये हुई एक तरह से कॉपीज़, ठीक है। ये हुआ क्वेश्चन पेपर। क्वेश्चन पेपर का इंस्ट्रक्शन पहला होता है वो तो है ही है, लेकिन इस प्रकार से आपको कॉपीज़ मिल जाती है। जैसे मान के चलिए ये प्रश्न है, भारतीय कला विरासत का संरक्षण वर्तमान समय की आवश्यकता है, चर्चा कीजिए। ये आपका डेढ़ सौ नंबर का है, नो सॉरी डेढ़ सौ शब्दों का है, दस नंबर का है। तो इसके लिए अलग से इतनी जगह दो पेज जो है छूटे हुए मिलेंगे और डेढ़ सौ शब्द लगभग एक पेज में आपके आ जाते हैं, यानी डबल पेज आपको मिलता है लिखने के लिए, ठीक है। बाई चांस कोई प्रॉब्लम हो जाए तो आप उसे काट करके दूसरा भी लिख सकते हो, नो प्रॉब्लम। इसी प्रकार से आपका लोक प्रशासन की कॉपीज रहती है, उस सेम वही चीज़ें हैं सारी, ठीक है। और प्रश्न जैसे भी रहते हैं वही सेम स्थिति में प्रश्न लिखे रहते हैं, उनमें आंसर आप इनको क्या करिएगा, एक बार DOWNLOAD कर लीजिएगा डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स से और इनके इनको निकलवा लीजिएगा, ठीक है। एक कॉपीज निकलवा लीजिएगा आपकी पीडीएफ फॉर्मेट में ये हैं सारी। इसी प्रकार से एसे है, एसे की जगह मिल जाती है आपको लिखने के लिए, और इसी प्रकार से इंग्लिश या हिंदी जो भी कंपलसरी है इस प्रकार का कॉपीज़ आती हैं। अब समस्या यहाँ पर यह है कि UPSC ने कुछ गाइडलाइन जारी की हैं कि इस कॉपीज़ के अंदर आपको क्या-क्या चीज़ें नहीं करनी है, यदि ये कर दी तो आपको नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी। अब वो क्या है, UPSC ने इसमें सख्त इंस्ट्रक्शन दे दिए हैं, ये भी आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मैं दे दूंगा, ठीक है। यहाँ पर देख लेते हैं क्या चीज़ें उन्होंने कही हैं। देखिए, जैसे मान के चलिए कि किसी ने कॉपी है, जैसे ये कॉपी है, यहाँ पर मैंने आपको दिखाया था, ये कॉपीज़ है पूरी, और यहाँ पर आपने क्या कर दिया कि किस कोई भी नंबर लिख दिया अलग से, जो बताया गया है उसके बजाय कहीं पर भी कोई नंबर या कुछ भी लिख दिया, जैसे ये लिख दिया, ठीक है, कुछ लोग लिख देते हैं आ, क्योंकि ये लिखे हुए हैं ये लोगों द्वारा, इस वजह से कुछ लोग मेंस एग्जामिनेशन देने जाते हैं और ये चीज़ें वहाँ पर लिख देते हैं दोस्तों, इस वजह से ये गाइडलाइन जारी हुई है, ये ऐसे ही नहीं जारी हुई है, ठीक है। बहुत सारे लोगों की कॉपी आती हैं, जो टॉपर्स भी होंगे ना वो भी लिख करके चले आते हैं, ठीक है, क्योंकि उसमें कुछ इंस्ट्रक्शन ऐसा होता नहीं है, लिख देते हैं, क्या करें। जैसे मान लीजिए वो मुस्लिम का किसी का चिन्ह था, जहाँ यहाँ पर मान के चलिए समझ में आ रहा है कि किसी मुस्लिम समाज से जो होगा उसने लिखा होगा सात सौ छियासी, इधर क्या समझ में आ रहा है किसी ईसाई समाज से होगा, उसने ये चिन्ह बना दिया है। अब यहाँ पर हरे रामा हरे कृष्ण किसी ने लिख दिया इस प्रकार से, इस पर भी नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी आपकी। इससे समझ में आ रहा है कोई ऐसे ओम का चिन्ह बना दिया, इस पर भी आपको कहीं ना कहीं नंबर कटेंगे, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, जो इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं वहीं पर लिखना है आपको, उसके अलावा कहीं पर नहीं लिखना है, ठीक है। इस प्रकार से ओम नमः शिवाय, यानी कुछ भी करना नहीं है एक्स्ट्रा। और नेक्स्ट क्या है, इस प्रकार से जो साइड में जो देखिए ये कॉपीज़ है, अब मैं आपको ये कॉपी है मान के चलिए, अब साइड में आपको ये जगह दिखाई दे रही होंगे यहाँ पर, ठीक है। अब इस जगह की बात करी गई है कि यहाँ पर कोई नंबर्स वगैरह यदि आपने लिख दिए तो उस पर भी आपके नंबर काट दिए जाएंगे। जो भी लिखना है आपको इन लाइनों के बीच में ही लिखना है, ठीक है। और और यहाँ पर क्या करना होगा, उम्मीदवारों को इस हाशिए में नहीं लिखना चाहिए। यहाँ पर क्या है, ये जो चेक करता है वो यहाँ पर लिखते हैं, आपको कुछ भी नहीं लिखना है इस ओर, ठीक है। तो यानी कि ना इधर लिखना है ना इधर लिखना है कोई भी इस प्रकार के नंबर, नहीं तो नंबर आपके नेगेटिव में जाएंगे। ना ही इस प्रकार से कोई भी किसी प्रकार का टाइम या नंबर कुछ भी नहीं लिखना है, ठीक है। सारे के सारे इधर दे दिए हैं क्या क्या नहीं करना है, ठीक है। अब इस प्रकार से मान के चलिए परीक्षा का नाम लिखा हुआ है, लेकिन गलती से आप क्या भरा है यहाँ पर, परीक्षार्थी का नाम, तो आपने अपना नाम लिख दिया तो इस पर भी आपको नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी, ठीक है। आपके नंबर कुछ आठ दस दो चार छः नंबर काट लिए जाएंगे। देखिएगा अभी टॉपर्स की कॉपी आएगी उसमें आपको दिखाई देगा कि नंबर कहाँ गायब हो गए उनके, आठ दस चार छः नंबर जो कट गए, ठीक है। ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है लेकिन प्रॉब्लम है, ठीक है। दो चार नंबर से टॉपर ऊपर नीचे हो जाते हैं, रैंक ऊपर नीचे हो जाती है, आप सभी जानते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपने वो नाम वगैरह नहीं लिखना है जो लिखा हुआ है। जैसे मान के चलिए परीक्षार्थी का नाम है, इधर रोल नंबर लिख दिया गलती से, बहुत सारे लोगों से ऐसा होता है, इस वजह से ये इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। अब मान के चलिए रोल नंबर परीक्षा का माध्यम की जगह आपने रोल नंबर लिख दिया तो वो भी गलत हो जाएगा, ठीक है। और ये विजिबल होना चाहिए, जहाँ पर भी आपको रोल नंबर लिखना है वो विजिबल होना चाहिए। मान लीजिए नाम है, नाम लिखा आपने ऐसे काट दिया है, यानी दिखाई नहीं दे रहा, नाम वगैरह काट दिया तब भी गलत हो जाएगा, ठीक है। नाम नहीं दिखना चाहिए आपको यहाँ पर। इस प्रकार से परीक्षक के हस्ताक्षर हैं, आपने हस्ताक्षर कर दिए उस जगह गलती से, बहुत सारे लोगों का ऐसा होता है, वो भी नहीं करने हैं, नंबर नेगेटिव में चले जाएंगे। इस प्रकार से मान के चलिए कोई आप एप्लीकेशन लिख रहे हो मान के चलिए, तो यहाँ पर आपने अपना नाम लिख दिया, उस पर भी आपको आपके जो है कट जाएंगे नंबर। क्योंकि ये क्या होती हैं, ये UPSC ऐसा मानता है कहीं इंस्ट्रक्शन तो नहीं दे रहे बच्चे चेक करता को, ठीक है। हो सकता है मिल जाए किसी भी प्रकार से, कुछ भी हो जाए, इस प्रकार से कुछ भी नहीं देना। इस प्रकार से दो लैंग्वेज में भी कभी नहीं लिखना है, नहीं तो नंबर आपके कट जाएंगे, ठीक है। इस प्रकार से आपको जो दो पेन के द्वारा जो है कभी नहीं लिखना है। आंसर राइटिंग इंक जो है एक ही यूज करनी है, ठीक है। इंक आपको एक इंक ही यूज करनी है, यानी पैराग्राफ में चेंज नहीं करना है आपको कि एक पैराग्राफ दूसरी इंक से लिख दिया, एक पैराग्राफ दूसरी इंक से लिख दिया, नहीं। इसी के बीच में यदि कोई शब्द हो उसे आप कर सकते हो, अंडरलाइन दूसरे पेन से कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, लेकिन लिखा पूरा जो फॉर्मेट होना चाहिए वो एक ही पेन द्वारा होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर दे दिया इंस्ट्रक्शन। नेक्स्ट है आपका आ, इस प्रकार से आप कुछ भी नहीं लिख सकते हो। जैसे मान के चलिए बहुत सारे लोग ऐसे लिख कर आते हैं, इस वजह से ये इंस्ट्रक्शन दे दिया और लोग लिख कर आए हैं उन्हीं की कॉपी यहाँ पर ये छाप दी है, ठीक है, UPSC ने। सर अथवा मैडम, यह मेरा अंतिम प्रयास है, कृपया सहानुभूतिपूर्वक इसकी जांच करें। इस प्रकार से लिखोगे आपके नंबर चेक हो जाएंगे। जैसे टेंथ और ट्वेल्थ में आपकी कॉपी चेक होती है तो कभी-कभी पैसे मिलते हैं ना कॉपीज़ में, दिखाई देता है न्यूज़पेपर में। इस प्रकार के बच्चे यहाँ भी होते हैं, ठीक है, जो लिखते हैं और उनका सिलेक्शन भी होता है, टॉपर भी बन जाते हैं, बहुत सारे ऐसे होते हैं। लेकिन इस प्रकार से चीज़ें नहीं करनी है आपको।
नेक्स्ट आपको राइटिंग, हैंड राइटिंग कैसी होनी चाहिए, ऐसी हैंड राइटिंग नहीं होनी चाहिए, दिखाई दे रहा है, कम से कम पढ़ना आए, ठीक है, पढ़ना आए। यदि ऐसी होगी तो आपका होगा क्या, नंबर निगेटिव में चले जाएंगे, कुछ नंबर काट लिए जाएंगे समझने के प्रयास में, क्योंकि ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी ना, राइटिंग एक्सपर्ट वहाँ पर बिठाने पड़ते हैं, फिर नहीं समझ में आती है, कॉपी तो चेक हो जाएगी लेकिन नंबर बीस पच्चीस तीस नंबर जो है कट जाएंगे, कोई फ़ायदा नहीं है। इस प्रकार से ऐसी हैंड राइटिंग नहीं होनी चाहिए। देखिए यहाँ पर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, ये हो गया। दूसरा नेक्स्ट आपका देखिए इस प्रकार से आपने मान के चलिए कि प्रश्न लिखा हुआ है और आपने उसका आंसर दिया, साथ में आपने प्रश्न काट भी दिया है और उसका आंसर भी लिख दिया है, तो चेक करता को लगेगा कि ये प्रश्न काटा हुआ है, इस वजह से इसकी जांच नहीं होगी, ठीक है। आपको जो भी आंसर देना है वो काटना नहीं है, यहाँ पर ये इंस्ट्रक्शन दिया जा रहा है। नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन इस प्रकार के जो बनाते हैं ना आप, यूएफओ, एलियंस वाले ये चित्र वगैरह कुछ बना देते हैं लोग, इधर भी बना देते हैं, कुछ लोग इधर बना देते हैं, ये बना कर के आते हैं, ठीक है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, इसके भी इररिलेवेंट कोई चीज़ मिली इस प्रकार से नंबर कट जाएंगे। क्वेश्चन के अंदर आप कुछ भी आपको लग रहा है कि कोई डायग्राम वगैरह बनाना है वो बना सकते हो आप, इररिलेवेंट नहीं करनी है चीज़ें, ठीक है। ये भी इधर दिया है, चाहे लास्ट में हो चाहे ऊपर हो। आखिरकार करेक्टली भरना कैसे है, करेक्टली आपको क्या करना है, यहाँ पर परीक्षा का नाम इस प्रकार से लिख देना है, मीडियम अपना यहाँ पर लिखना ही है, ठीक है, रोल नंबर यहाँ पर लिखना है और सिविल सर्विसेज मेंस एग्जामिनेशन ये आपको परीक्षा का नाम यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। बाकी का आपको कुछ भी नहीं बनना, बस इतना ही बनना होता है। और यदि प्रश्न है उसे आप काट रहे हो, मान के चलिए काट रहे हो, तो इस प्रकार से लिखिए और उसे ऐसे करके दो तीन लाइन मार दीजिए और कैंसल्ड लिख दीजिए, जिससे परीक्षा परीक्षा चेक करता को पता पड़ जाए कि यहाँ से ये कैंसिल है, दोबारा से आप यहाँ से शुरू से कर सकते हो यहाँ से, ठीक है। इस प्रकार से पता पड़ जाएगा कि ये मुझे चेक नहीं करना है, स्पष्ट रूप से दिखाई देना चाहिए। तो ये थे कुछ इंस्ट्रक्शन। ये कॉपीज़ वगैरह तो आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। और इन और विशेष ध्यान रख-, ध्यान रखना है, केवल मेंस एग्जामिनेशन देना ही इंपॉर्टेंट नहीं होता है, कैसे देना है, क्या चीज़ें व्यवहार करना है वहाँ पर, वो भी बहुत मायने रखता है। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए दूसरे लोगों तक भी। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।